तो दा केरेला स्टोरी ने जो है न एक बशकल नंगा सच दिखाया है मुसल्मानों का जिस तरह से कश्मीर फाइल ने एक नंगा बशकल सच दिखाया था मुसल्मानों का उसी तरीके से इस मूवी ने भी एक बशकल एक अगली त्रूथ दिखाया है मुसल्मानों का और मुसल् चाथे हैं ने ने करते हैं कि और मेरी माँ सिक्ट चुनाला करते हैं कहते हैं के जा चाहते हैं के सच चट हैं बहुत पाकीजा है आपकी मा की इज़्जत और दूसरे की बेटियों की इज़द नहीं है वहरे वहर उपर च्छते पर मा नमास पढ़ रही है और नीचे बेटा खड़ा हो करके दूसरे गली मोहले के लड़कों के साथ दूसरी दूसरी बेटियों की इज़्जत Уतार रहा है इसलिए गलत दिखाया गया है आप एक दिखाईए कि किसी मुसल्मान ने बलादकार किया है आप एक दिखाईए कि किसी मुसल्मान ने अपनी बीवी को तलाख दिया है आप एक ऐसा मुसल्मान दिखाईए जो घर में बीवी होते हुए भी बाहर इक्स्ट्रा मैडिल अफ्यर नहीं रखता है, आप एक ऐसा मुसलमान दिखाई है जो कई लड़कियों के साथ ओय और उम में जा करकर सेक्शूल सेशादी किया, हमारे प्रॉफट मुहम्मद ने अपने उम्र से 15 साल की बड़ी लड़के से शादी किया, आप क्यों नहीं करते हैं? अरे फलाना लड़की जीन्स पहन के निकली थी, अरे वो लड़की का और भी दो boyfriend था, अरे वो लड़की देखो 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 वो लड़की जो है ना फलानी की बेटी है, मुसल्मान है, देखो उसका ना दो तीन पहले boyfriend था, उसके साथ इसके sexual relation थे, अभी रिष्टा लग ग पाड़ा, महला, गली, कूचा, एरिया, हम तो रोज देख रहे हैं तलाग का केसे, हम तो रोज देख रहे हैं कि बेटियां जो है, अपने बच्छों को बोधी में ले करके, सिसक्ती हुई, रोती भी आ रही है, कि फलाना मुसा ने हमको तलाग दे दिया, आप ऐसे नामों क कि बतनामी कर रहे हैं, जिसको पुरान में इतना आला दर्जा दिया था, आप नाम तो रखते हैं इसा और मुसा और मुहम्मद, लेकिन आप तलाग देने से पीछे नहीं हटते हैं, आप लड़कियों को बयाबरू करने से पीछे नहीं हटते हैं, आप नाम रखते हैं तुकाना पड़ता है, कहना पड़ता है कि हाँ ऐसी मूवे देखानी चाहिए, तुम हमको कुछ नहीं बोल सकते हो, पर हम बोलेंगे, ये नया हिंदुस्तान है, ये डिजिटल हिंदुस्तान है, हम बोलेंगे, और हमें कोई नहीं रुख सकता है, और सिनिमा ये कैसी चीज है जिसको बहुत खूपसूरत तरीके से कड़वा से कड़वा सच सही तरीके से बड़े-बड़े पर्दों पे दिखाया जा सकता है देखिए हिंदुस्तान में अब हिंदुस्तान ही कैसे situation पर आया है जिसको करन जोहर के डोलने नाचने और छोटे-छोटे कप्डे वारी movie नही पसंद है करन जोहर वाला प्यार मुहमद चुम्मा चुम्मी वाला movie अब जनता को नहीं पसंद है हिंदुस्तान की जनता को historical movie पसंद है अपने फिसिकल नीर्स को पूरा करने के लिए यह अनुमती अधिकार आपको किस ने दिया है कि वो लड़की अगर हिंदु है तो आप तेख लेंगे तेरे घर घुसके तेरा रेप कर देंगे इसी मोवी की एक टीपिंग आई थी जिसमें अधा शर्मा जो है जो एक्ट्रेस है उन्होंने हिजाब पहन करके लोगों से बिनती कर रहें थी कि मुसल्मान लड़कियों उपर बहुत अत्याचार हो रहा है मुसल्म देखी तब इनके कलेजे में दर्द और हाट अटक स्टार्ट हुआ कि आरे यह तो हमारा सच मोल दिया जा रहा है यह तो वो बाते बताती जा रही है जो हमने आज तक छुपा कर रखने की कोशिश की गई है यह सल्मान मर्दों के दिमाग में यह चीज क्यों अटी बैची ह कि हम हिंदू लड़कियों के जिस्म के साथ खेल सकते हैं हम हिंदू लड़कियों के साथ शादी करके उसको फोर्स कर सकते हैं कि जो बच्चा होने वाला है वो मुसल्मान धर्मों को ही मानेगा मुसल्मान रिच्वल्स को ही मानेगा अगर मा हिंदू है और मा का और पुरान कहता है कि बच्चे की पहली दर्जगाह मा की गोध होती है तो क्यों नहीं वो रामायन मानेगा क्यों नहीं आरतों के साथ ये हुआ है उसमें से एक निशा पात्मा ने अपना बयान खुद दिया है जिन आरतों के साथ हुआ है उनमें से कई औरते खुद सामने आई है और उन में भी एक नंगा, बद्नुमा, बद्शकल, मुसल्मानों का सच नजर आया, जो टेररिजम के नाम पर, ना जाने कितनी लड़कियों के जिन्दगी बरबाद कर चुके हैं, ना जाने कितनी लड़कियों के आत्म सम्मान के साथ खेल चुके हैं, ना जाने कितनी लड़कियों क यह एक अगली टूथ है मुसलिम काम्यूनिटी का जो शायद ऐसा आपको लग रहा है कि क्योंकि आप मुसलिम कंट्री में रह रही है तो आपको लग रहा है कि हम नहीं देखती हैं पर हम हर रोज देखते हैं हर रोज नाजिया जी यहाँ पर मेरी जो ओडियंस जिन्होंने नहीं देखी है देखी तो अलमॉस्ट सबने होगी जिन्होंने मुवी नहीं भी देखी ट्वेलर जरूर देखा होगा तो उनको मैं थोड़ा सा बताती चलों कि यह मुवी बेसिकली कन्वयन, कन्वयन ओफ रिलिजन, ल लेकिन हमारे सामने एक न्यूज आई है जिसके अंदर इस मुवी के सीम नहीं बात ही है पिनल विजन का नाम है कि यह आरेसस बीज़पी का एजंडा है, मुझे बताएं, सीम उफ केरला नहीं बात ही है, मुझे बताएं नाजिया जी इस स्टेट्मेंट को देखते वे आप कोई कांट्रोवर्सी जो मुसल्मानों के विरोध में जा रही होती या इस मुवी में अगर कोई सच्चाई ना रही होती, तो करला हाई कोर्ट ने इस मुवी के एगेंस्ट में जो पेटिशन और प्ली जो पेटिशन जो पी आई पापलिक इंटिर्स निटिकेशन जो इंट्रफेयर और अपनी नेगेटिविटी दिखाई होती या आपके सेंसर बोर्ड जो सेंसर बोर्ड सोते हैं उसमें भी रूल एंड ऑबजेक्ट्स होते हैं उसमें भी काफी काफी चीजों को दोक्यमेंटेशन तरीके से उसको पास कराना पड़ता है तो शायद सेंसर बोर्ड में ही ये मूवी रुक जाती अगर वाके में ये मूवी जूट पर आधारित होती या किसी तरीके का एक प्रोपगंडा के आधारित होती पर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ आज ये मूवी इस प मूवी को उस मूवी पर से हौल से बाहर निकलने के बाद कह रहे हैं कि एक ऐसी सचाई के बारे में हीरे धीरे पता चल रहा है जो शायद आम लोगों की नजरों से ओजल था जो शायद आम आम नजरें जो है उसको देखती थी पर इस तरीके से एक सही से सजा हुआ तरीके स तो ऐसा तो कोर्ट ने कोई interference करके इस मूवी को स्टे करने की ज़रूरत महसूस नहीं की चाहे हाई कोट हो चाहे सुप्रीम कोट हो या जितने भी लौ एन ओर्डर के डिपार्टमेंट्स हो या डॉक्मेंटेशन तरीके से यह मूवी कंट्रोल में नहीं आई यह मूवी रोकी किया है और यहां दोसान के और और बाहर के भी कई चैनल पर उन लोगों ने बताया है कि ऐसा हुआ है उनके साथ तो अब जो पिडिताएं हैं जो विक्टमाइज़ हुई है क्या वह भी जुट बोल रही है क्या माद्री इसमें इसमें हमें दो तरह के शनारियों देखने को है यह एक्शल में सारी चीज़ हमारी हिस्ट्री में मौझूद है और करेंट सेनारियों में भी देखने को मिलती है उनके अधार पर हमने यह तियार किया और लोगों के सामने एक नक्षा खैंच के रखा है लेकिन इसके बैक्ग्रांड में भी अगर हम देखें तो बहुत स कि अबिया तो बेखेंगे उनके से लिए रिलिजिन को रिखेंगेे लेकिन कुछ लोगों के यह थे सहीं है कि नहीं यह थे जिए उनके सिपर भी दिखा रही है मैं तो सब पहले कहुँए कि कि अंतिनाशन एटमें को हम पसंद नहीं करते हैं अगर को कोई भी बड़ा अद यह जितना भी बड़ा डिरेक्टर हो, ऐसी मुवीस को हम अप्रिशियेट नहीं करते हैं जो जिसमें अंटी-नैशनल स्टेटमेंट दिखाये जाते हैं या जिस अप्टर और अक्टरिस ने अंटी-नैशनल स्टेटमेंट से कैम्रा के सामने पहले कभी या बाद में दिया होग उसके बाद कश्मीर फाइल आई तब उसमें उसमें बहुत सारी कॉंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट्स आएं बहुत लोग उसमें कहने लगें कि नहीं मुसल्मानों के सच को आप नहीं दिखा सकते हैं तो भाई यह कहां पर लिखा हुआ है कि अगर मुसल्मान कुछ गलत करे तो उसकी सचाई हम नहीं दिखा सकते हैं या मुसल्मान अगर बलादकार करे तो हम उसको बलादकारी नहीं बोल सकते हैं मुसल्मान अगर टेररिसम अटाक करे तो हम उसको नहीं बोल सकते हैं यह तो कोई बाउंडेशन नहीं ना freedom of speech, freedom of expression हमारा सम्विधान का आर्टिकल 14, 19, 17, 21 हमें इस चीज की अनुमती देता है, हमें इस चीज की इजासत देता है कि हम अपनी बातें रख सकते हैं, freedom of speech के तहत, हमारे fundamental rights को कोई hamper नहीं कर सकता है, आप देखिए, 32,000 लड़कियों के साथ मुझे लगता है इससे जादा ही होंगी, और रही बात के recently या हमने यहाँ हैं, हिंदोसान में जब आप आईए गा तो आप किसी भी शहर, किसी भी state में, किसी भी town में जाईएगा, जिस घळर में दो या तीन बेटे होते हैं, मुसल्मान के घर में, एक बहु हिंदू होनी ही होनी है, एक बहु Christian या नेपाली होनी ही होनी है, यह एक्ड़म mandatory ह यह लिखा हुआ है, यह जैसे सुनना है, जैसे Prophet Muhammad ने लिखा है, कि देखो तुम्हारे पेट से अगर तीन बेटे निकल रहे हैं, तो तुम्हारे घर में एक बहु हिंदू आनी ही आनी है, या एक बहु नेपाली आनी ही आनी है, यह हिंदुसान में ट्रेंड है, अब आप वो भी हिंदूों से शादी किये हैं और बहुत मतलब प्राउडली कहते हैं कि हमने ऐसा किया है, लेकिन साथ ही साथ अगर सूरे अलबकर के वर्सिस 221 में जाया जाए, तो वहां पर साफ लिखा हुआ है, कि भाई हिंदूों से या गयर मजभ से शादी करना सक्त ममानियत है यह हमारा खुरान कहता है, यह तो हमारा खुरान कहता है ना, हमारे खुरान ने कभी भी जना का, बलातकार का, मॉलेस्टेशन का कोई भी अनुमती नहीं दिया है, पर बलातकार में अगर देखा जाए, तो इंडिया फॉर्ट पोजिशन पर आता है, क्राइम में, अगर इं मतलब मान लीजी एक सो अक्यूज अगर पूरे इंडिया में जेल में है तो साथ एक्यूज रेप की सजा खट रहे हैं और वो साथ के साथ मुसल्मान क्यों है। फलाना मुसलिम लड़के ने फलाना हिंदू लड़की से प्यार महबत कर लिया और फिर उसको छोड़ दिया। उससे शादी नहीं की। है कि हम हिंदू लड़कियों के जिस्म के साथ खेल सकते हैं। हम हिंदू लड़कियों के साथ शादी करके उसको फोर्स कर सकते हैं। जो बच्चा होने वाला है वो मुसल्मान धर्मों को ही मानेगा। मुसल्मान रिच्वल्स को ही मानेगा। अगर मा हिंदू है और मा का और पुरान कहता है कि बच्चे की पहली दर्जगाह मा की गोध होती है। तो क्यों नहीं वो रामायन मानेगा। क्यों नहीं वो भगवत दीता मानेगा। क्यों नहीं वो हनमन चालिसा पढ़ेगा। क्यों नहीं वो राम भगवान की पूजा करेगा। क्यों नहीं वो दुर्गा मा को अंजली देगा। अगर मा की पहली गोध बच्चे की मा की गोध होती है पहली दर्जगा, तो दर्जगाह में die हिंदु घर से आई Assim, अब आप ऑप एक कास्ट एक लग रिलेज्टन rozp क्लचर की लड़की को लेकर राते हैं और आप उसके ऐपर दबाव कि बाइब तुमने नमास परना तुमने सास की तिमरदारी करनी है तुमने बहुत चारे बच्चे पैदा करनी और वो बच्चा मुसलमान HOL Gotta, लेकिन आप पार्शेलिटि मुसलमान डारी टूपी वालों का देखिए बारी दाद में लड़कियों से नेपली लड़कियों से शादी करते है पर बारließ कि इसाई से यहुदी से अगर शादी करनी की सोच भी लेतीं तो उसको खड़े जहन्नमी बौल दिया जाता है आकर यह सारा दबाओ, यह सारी पार्शेलिटी, ये सारे xcuses, ये सारे rituels, ये सारे सु turning harp, ये सारी आयते, ये सारे कुरान की बाते सिर्फ लड़कियों पर ही क्यूँ थोफ़े जा रहे हैं। जाए कर लड़कियों पर ही क्यों जायस खरार दिया जा रहा है। कहा जाता है, सारे मुसल्मान के जितने भी धरम के ठेकेदार है, वो कहते हैं कि एक खांदान की बेटी का इजदार होना बहुत ही अच्छा होता है, बहुत ही इंपोर्टेंट है, तो एक इजदार घर के बेटे का भी इजदार होना बहुत ही ज्यादा इंपोर्टेंट है, य इस तरह से कश्मीर फाइल ने एक नंगा बद्शकल सच दिखाया था मुसल्मानों का उसी तरीके से इस मुवी ने भी एक बद्शकल एक अगली टूथ दिखाया है मुसल्मानों का और मुसल्मानों को दर्थ होगा मुझे पैता है कि दर्थ होगा नाजियाजी जी इस मूवी को लेके इसके रिलीज होने से पहले इसका ट्रेलर जब रिलीज हुआ तभी कहा जा रहा था कि ये सोचली बहुत ज़्यादा जो है वालेशन बन सकती है ये मूवी बहुत सारे चीजें खराब कर सकती है society के अंदर बहुत सार फसाद प्रशाद प सकते हैं देखिए मैं इसमें भी आपको एक डाइबॉलिक शैतानी दिमाग मुसल्मानों को में बताना चाहूंगी जरूर इसकी सबसे पहली एक छोटा सा वीडियो वाइरल हुआ था जिसमें एक लड़की जो है जो उसमें एक्ट्रेस है आदा उन्होंने नकाब पहन करकी य मुसल्मान लड़कों ने, मुसल्मान मर्दों ने उस क्लिपिंग को बहुत वाइरल करवाया था क्योंकि उस वक्त हिजाब का एक सिनारियो चल रहा था जो हिजाब की कैसे चल रहे थे, बहुत कॉंट्रोबर्शियल हिजाब की बात चल रही थी, काफी कैसे भी चल रही थी कि मुसल्मान लड़कियों उपर बहुत त्याचार हो रहा है, मुसल्मान लड़कियों को यह किया जा रहा है, वो किया जा रहा है, तब यह वाइरल करवाने वाले, यही मुसल्मान लड़के लोग हैं, यहीं मुसलमान सोशल एक्टिवेस्ट है जिन्होंने वाइरल करवाया था और जब इन्होंने ये पूरी पिच्चर देखी तब इनके कलेजे में दर्द और हार्ट अटैक स्टार्ट हुआ कि अरी ये तो हमारा सथ पोल दिया जा रहा है ये तो वो बाते बताती जा रही है जो हमने आज तक छुपा कर रखने की कोशिश की गई है ये तो वो बातों को जनता के सामने और पूरे हिंदुस्तान के सामने और पूरी दुनिया के सामने रखा जा रहा है जो हम घर-घर के अंदर कर रहे हैं जो हम अपने अपने घरों मे चैक पर करते हैं यह तो वो बाते सामने आ जा रही है इसलिए मुसम्मानों को दर्द स्टार्ट हुआ है आज देखिए आप हिंदुस्तान में आईएगा आप जितने भी हिंदू एरिया में जाईएगा वहाँ पर अगर लड़के चाय की दुकान में खड़े होते हैं तो वो एकनॉमिकल ग्राफ के बारे में बात करते हैं वो अपने आगे बढ़ने के बारे में बात करते हैं वो अपने करियर के बारे में बात करते हैं वो अच्छी बुरी चीजों और बुरी चीजों के बारे में बात करते हैं वो अवेरनेस के बारे में बात करते हैं पर आप किसी भी स्टेट के हैं, हिंदुस्तान के, किसी भी स्टेट के, मुसलिम पाड़ा महला में चाहिएगा, अरे फलाना लड़की जीन्स पहन के निकली थी, अरे वो लड़की का और भी दो बॉइफ्रेंड था, अरे वो लड़की देखो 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 बो लड़की जो है ना फलानी की बेटी है, मुसल्मान है, देखो उसका ना दो तीन पहले बॉइफ्रेंट आ, उसके साथ इसके sexual relation दे, अभी रिष्टा लग गया, अभी शादी होने वाली है, अरे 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 ये लड़की तो पता है, बहुत उचे पोस्ट पर है, आपको पता है, ये कितने मंत्रियों के साथ सोई है, बिना मंत्री के साथ सोई, इतनी बड़ी गारी ले ली है, तो ये होती है conversation, ये होती है gossip, मुसल्मान लड़कों की पाड़ा, मोहला, गली, कूचा, एरिया में ये होता है, ये करते हैं मुसल्मान लड़के, सोशल मीडिया पर आप देखिएगा, जितनी भी गालियां देते हैं, मुसल्मान लड़के देते हैं, जितनी भी वाहियाद से वाहियाद गालियां देते हैं, वो मुसल्मान लड़के देते कल मैंने एक चैनल पर इसी दा केरला स्टोरी के बारे में कहा है and I have proof के मुझे तीन मुसल्मान लड़कों ने पूरा रंग दिया है कि मेरा बेटा ना जायज है मैंने दस मर्दों के साथ सो करके अपने बेटे को पैदा किया है यह मुसल्मान लड़के कह रहे हैं आरेफ इसलाम, मुहमद मुहीन, तो मुहमद ये, तो मुहमद वो, यह मुसल्मान लड़के कर रहे हैं वो argument में नहीं जा रहे हैं, वो confrontation में नहीं जा रहे हैं वो जानने की कोशिश नहीं कर रहे हैं कि क्या ये बात सही है, एस पर लीगल वो सही बोल रही है, या वो गलत बोल रही है उनके जुबान पर गालियां हैं कि हमने इसे सिर्फ गाली देनी है तो क्या कुरानिस्टीस की अजासत देता है भाई, आप कितनी movies को आप ना करिएगा आप कितने बयान को ना करिएगा, आप कितने आकड़े को ना करिएगा आप कितने ग्राफ को ना कीजिएगा अपनी गालियां दे करके अगर मुसल्मान खौम ऐसा बन चुका है तो उसको साबित करने से कोई पीछे नहीं हटेगा being a Muslim मैं भी पीछे नहीं हटूँगी मैं भी पीछे नहीं हटूँगी महविश आप पाकिस्तान में बैटी हो और आपका आपकी न्यूस जितनी बार भी दिखाई गई है मेरे Facebook पेश पर आप उसके कमेंट्स पढ़िए मुझे और आपको गालियां देने वाला सबसे जादा मुसल्मान है यह सनातनी और हिंदू नहीं है उनके समझाने का तरीका अलग होता है कि नाजिया जी आपने यहां पर ऐसे बोला यहां पर ऐसे बोलना चाहिए था यहां पर यहां पर ऐसे बोलना चाहिए था अगर यही यही चीज मुसल्मान कैसे बोलेगा अरे प्रोस्टिट्यूट कहीं की ऐसे बोली है ऐसे बोलेगी तो देख लेंगे तेरे घर घुसके तेरा रेप कर देंगे this is the exact language of Jerusalem in India this is the real upbringing in India Muslimanon کی reality, muslimanon کی upbringing muslimanon ka exact nature behavior आज के यूगाओं, यूगाओं मुसल्माणों का exact nature behavior यही है यही है, यही है, सेम यही है और अगर truth दिखाया जा रहा है तो इसमें कोई गलत बात नहीं है यहां सच में हिंदू लड़कियों को प्यार महबत के जाल में लड़के फसाते हैं, यहां सच में प्यार महबत और शादी का भाना दे करके उनको जूटा दिलासा दे करके हिंदू लड़कियों को वो ओयो रूम में ले कर जाते हैं, उनके साथ sexual relation करते हैं, कुछ शादी कर ल यह अधिकार आपको खुरान ने दिया है अगर खुरान ने दिया है तो पारा नंबर बताईए वर्सेस नंबर बताईए यहां हिंदुस्तान के हर मुसल्मान के गली कुछा में आप सिर्फ चले जाएए आप मेरे साथ चलिए मैं आपको दिखाऊंगी कि मुसल्मान लड़को कि gossip क्या होती है मुसलमान मर्दों की gossip क्या होती है यहां 50-50 साल का बुढ़ा आदमी 14 साल की 15 साल की लड़कियों को गलत नजरों से देखता है यहां आप juvenile rape case के कड़गरे को जाकर के देखिए गा बुढ़ा बुढ़ा 50 क्या नाम है इस्लाम उल्हक चया नाम एसलाम उल्हक क्वा और किस लिए खड़ा है तो बच्छों के बलातकार के सजा में खड़ा हुय है डॉक्पर मैं जानती हूं कि मुसल्मारों का ये बदशकल सच है पर सच तो सच होता है ना इससे तो हम डिनाई नहीं कर सकते ना प्यार मुहबबत के जाल में हिंदुस्तान में सबसे जादा मुसल्मान लड़के हिंदु लड़कियों को फिसाते हैं सबसे जादा मनिपूर और मनिफाल से जितनी लड़कियां आती हैं जितनी लड़कियां हमारे नौतिस से आती इमोशनली ब्लैक्मेल करके उतारा गया है और उनसे टेररिज्म करानी की पुरी-पुरी कोशिश की गई है तो इस इस दा एक्ट्वल निवर फैक्ट नाजिया जी लेकिन करेला के जो सीम है उन्होंने कहा है कि यह आरे से बीजेपी का एजेंडा है यह प्रोपगंडा बनाय यह कोई जो है अफेक्शनल चीज को उठा के इन्हों इस तरह से पोर्ट्रे किया इसमें रियालिटी नहीं है लेकिन दूसरी जाने मुवी की ही डिरेक्टर के रहें के यह रेल बेस्टोरी है यह को तो रेल ही कहेंगे ना हमारे हिंदुस्तान के वेस्ट बिंगॉल में ना सरह को जो जो भी ट्रपगेंड़ा इसको जो प्रपोगंन बताया जा रहे हैं उसके अपर क्या एक्सिवskन दू भूलेंगे इसको जो ब्यूल्बे टीरियू ना मुस्लमान का 28 परसंट बोट मिलेगा वह तो बोलेंगे लेकिन रेल को तो हमां हिल ही बोलेंगे ना, आप मह पर नाजिया इलाहे हैं मैं मुसल्मान हूँ लेकिन मैं हिंदुस्तानी हूँ और मैं बहुत फक्र से बोलती हूँ कि मैं हिंदुस्तानी। तो जो ग्राइव उस पर तो परदा नहीं डाला जा सकता। , नासल खान बलादकारी था है और रहेगा। वो कलमा शरीक है, इसका मतलब यह थोड़ी है कि वो बलातकारी से उसका नाम फहरिस्ति नाम हट गया इस पूरे हिंदुस्तान में बलातकारी 60% प्रिजन अंदर जेल में हैं यह तो फैक्ट है नाजिय जुष्छय जिआतिं और यह थो उकी से और स्टान में आति रहे है इसै उस। उसलिया बावाध समकी में आ है तो वहाँ पर उस act में ये बताया गया है कि अगर माल लिजी लड़की हिंदू है और लड़का मुसल्मान है और अगर दोनों को शादी करनी है तो वो भाग करके कहीं पर भी शादी नहीं कर सकते हैं उन्हें अपने माबाप को बुलाना पड़ेगा पहले थाना नियरिस पु बुक्सूरक कानून बना तो इस कानून से काफी चीजे शांती में आई उतरप्रदेश में यह वो वो इस्टेट मानने को तयार नहीं है जहां पर भारजजनता पार्टी की सरकार नहीं है इस स्टेट में जहां पर CM, Congress, TMC या किसी स्टेट, स्टेट वाइस स्टेट है वो म करलेजीग और फिर फुव मर्द कहेगा कि जो बच्चा हुआ है वो वो मंदिर जाएगा वो हो पाठ पूजा करेगा आपको प्रॉब् sulphi, फिर आपकोघेग AH, कि आपको बूखा पहना पड़ेगा फिर आपको कहेगा के आपको ज़ज बच्चे पैदा करने पड़ेंगे तो हिंदू लड़कियों को भी तो प्रॉब्लम होता है ना, बहुत प्रॉब्लम होता है ना, तो जो जैसे मुसल्मान मर्दों में एक बहुत फैसिनेटिंग चीज है के वो बहुत प्राउड फील करते हैं, कि हम मुसल्मान हैं, हम म और वक्ष में करिएगा, जो आप सुसाइटी के रिफॉर्म होने के लिए करिएगा, जो आप अपनी खौम के बेहतरी के लिए करिएगा, ये तो चीजी पुरान ने बताई है ना, जहां अगर अगर ये सारे तमाम दाड़ी टुपी वाले वाके में पुरान मानते हैं, तो जवान जो लड़के हैं या मिडल ऐच के जो मर्द हैं, यह खुरान को फाललो करते हैं, तो फिर ये बलादकारियों के एगेंस्ट में, अगर कोई मुसलमान बलादकारी होता है, तो उसके एगेंस्ट में कोई मिचल मिटिंग क्यों नहीं करते हैं, ऐसी कॉंट्रोवर्शियल statement उनके against में क्यों नहीं देते हैं आपने कभी सुना है कि विक्टम के पक्ष में पचास मुसल्मान मर्द एक साथ बाहर जमीन पर निकल आया और कहा कि हम उस फक तक धरना पर बैठे रहेंगे जब तक इस बलादकारी कुफासी की सजाना हो जाए आपने कभी भी सुना हो नहीं सुना होगा गूगल में ढूंते ढूंते बुड़ी हो जाइएगा पर नहीं देखा होगा पर हिजाब पहनाने के लिए सारे मुसल्मान मर्द रोड पर थे लुंगी उठा उठा करके रोड पर थे हिजाब पेना हो हिजाब पेना हो हिजाब पेना हो लेकिन मुसल्मान अगर बलातकार करे तो उसके उसके विरोध में कोई मुसल्मान मर्द बाहर नहीं एकदम नहीं आता है, मुसल्मान मर्द अगर हिंदू लड़की से शादी करे, सारे दाड़ी टोपी मौलवी मुल्लाओं की जबान में प्ताला लगा रहेगा, लेकिन मुसलिम लड़की अगर कह दे कि हमको हिंदू से शादी करनी है, ये सारे दाड़ी टोपी वाले इस तरह स से उसको नोचेंगे इस तरह से उसको